हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। आजकल गर्मी बहुत पड़ रही है और ऐसे में हमें तली भुनी चीज़ें बिल्कुल नहीं पसंद आती है। ऐसे लगता है कि हल्के से तेल में कुछ अच्छा सा टेस्टी सा नाश्ता बना करके खाएं। तो आज मैं आप लोगों के लिए वही चीज़ शेयर कर रही हूँ, बिल्कुल ही मनपसंद होगा, ज़रूर देखिएगा। बस आपके पास एक कटोरी चावल होना चाहिए। उससे पहले आप देख लीजिए कि ये मैंने उड़द की दाल रात को भिगोने के लिए रख दी थी और आप भी एक रात पहले ही इसको भिगोने के लिए रख दें। उड़द के बदले आप कोई भी दाल ले सकते हैं, चाहे वो मसूर की दाल हो या कोई भी जैसे मूंग की दाल हो, कोई भी दाल आप ले सकते हैं। मैंने भिगोने के लिए एक कटोरी दाल रख दी थी रात को, जो कि पूरी तरह से भींग गई है। सबसे मेन इसमें जो सामग्री है वो है एक कटोरी चावल, जो कि बची हुई चावल है। और अगर आपके पास ये एक कटोरी बची हुई चावल है तो ये रेसिपी आपके लिए है, ज़रूर इसको ट्राई कीजिए। चलिए, मैंने मिक्सर ग्राइंडर ले लिया है, जार ले लिया है और इस जार के अंदर मैंने जो भी दाल भिगोए थे उस दाल को इसके अंदर डाल दिया, थोड़े से पानी के साथ। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो ये काफ़ी पतला घोल बन जाएगा, फिर वो रेसिपी सही से नहीं बन पाएगी। इसमें यहाँ पर मैंने तीन से चार हरी मिर्चें डाल दी हैं, पहले ही डाल दी हैं जिससे कि टुकड़े मुंह में ना आए। नमक डाल दिया है स्वादानुसार और बस इसको अब हमें पीस लेना है। बहुत बारीक भी नहीं पीसना और बहुत पतला भी नहीं पीसना, मतलब बहुत बारीक भी नहीं पीसना और बहुत दरदरा भी नहीं पीसना। ठीक ठीक आपको मीडियम आ, मतलब फ्लो में आपको पीसना है। इसको बंद करके पीस लेते हैं और आपको दिखा देते हैं कि किस तरह का टेक्सचर चाहिए इसको। और देख सकते हैं अब इसके अंदर मैं चावल भी डाल रही हूँ, इकट्ठे मैं दिखाऊंगी। इसके अंदर जो चावल मैंने आपको दिखाए वो चावल इसके अंदर डाल दिया और इसके बाद इसको एक साथ चलाएंगे, लेकिन इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे क्योंकि ये काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा तो फिर जार में चलाने में नहीं bnega. तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके का इसका जो बैटर है वो तैयार हुआ है, बिल्कुल ही डोसे के घोल की तरह है। और इसमें अब आपको कोई भी पानी वगैरह नहीं डालना, पानी डालेंगे तो ये बहुत पतला हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि इसकी थिकनेस कितनी है, कुछ इसी तरीके का आपको रखना है। दो चार बूंद पानी जाएगा जो कि बाद में हम डालेंगे, अभी बिल्कुल नहीं डालेंगे। तो अच्छे से मैंने जार के अंदर से जो भी दाल और चावल लगा हुआ था वो निकाल लिया है। ये बहुत ही आसान रेसिपी है। इसके अंदर मैंने गाजर घिस के डाला है, आप चाहे तो इसके बदले कोई और सब्ज़ी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर थोड़ी सी हरी धनिया डाल रही हूँ और हरी धनिया भी बहुत ज़रूरी है, अगर नहीं डालेंगे तो इतना टेस्ट नहीं आएगा। जीरा, साबुत जीरा डाला है मैंने और लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि टेस्टी भी बनाना है थोड़ा सा। और इसमें डाला है मैंने प्याज, जो नॉर्मल प्याज होते हैं जो हम सब्ज़ी वगैरह में डालते हैं वही प्याज डाला है। अगर आपके पास जो साग वाले प्याज होते हैं वो हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। वैसे आजकल फिर सब्जियां थोड़ी कम मिलने लगी हैं तो दिक्कत होती है, तो आपके पास अगर ये प्याज हो तो आप यही डाल दें। इसके अलावा आपके घर में कोई ऐसी शिमला मिर्च या कुछ ऐसी सब्जी हो तो ज़रूर डालें। इसमें जो जार के अंदर जो लगा हुआ था दाल और चावल, उसमें थोड़ा सा पानी डाल के मैंने इसमें डाल दिया है और इसको एक अच्छे से घोल तैयार कर लिया है। ये घोल कुछ इसी तरीके का रहेगा, इसको आपको थोड़ी देर छोड़ना पड़ेगा। थोड़ी देर छोड़ने के बाद मैं इसके अंदर डाल रही हूँ दो से तीन चम्मच सूजी, जिसको रवा बोलते हैं। और सूजी डालने से ये होगा कि इसके अंदर जो एक पानी का एक थोड़ी सी मात्रा है वो थोड़ी सूख जाएगी और इससे आपका जो रेसिपी आप बनाने वाले हैं बहुत अच्छी बनेगी। तो देखिए वो डालने के बाद मैंने थोड़ा सा पानी और डाला क्योंकि काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा। इसको फूलने के लिए मैंने थोड़ा सा सोडा डाला है। सोडा मतलब बिल्कुल हाफ चम्मच से भी कम थोड़ा सा सोडा डाला है। और ये सोडा डालने के बाद अब इसे हमें ज़्यादा देर नहीं रखना, फटाफट बना लेना है। तो इसके लिए मैंने एक छोटा सा फ्राइंग पैन लिया है और फ्राइंग पैन के अंदर हल्का सा मैंने तेल लगाया है। देख सकते हैं आप कितना तेल है, मुश्किल से दो बूंद तीन बूंद तीन बूंद तेल होगा। उसके ऊपर से मैंने सफ़ेद जो तिल होता है वो डाला है, सेसमे सीड्स होते हैं वो, या तिल भी बोलते हैं जिसमें हम लड्डू वगैरह बनाते हैं, वो तिल है ये। और उसके ऊपर से इसमें जो हमने बैटर को तैयार किया है उस बैटर को डालना है। अच्छा, एक बात मैं आपको बता दूं, आंच का आप धीरे कर लीजिए और साथ में इसको थोड़ा मोटा मोटा ही बनाइए। अगर पतला बनाएंगे ये तो ये इतना अच्छा नहीं बनेगा। और इसको थोड़ा सा मोटा देना क्योंकि हमें सैंडविच का आकार देना है इसको, तो थोड़ा मोटा मोटा ही डलेगा। और हो सकता है आपको बनाने में थोड़ा सा दिक्कत हो, लेकिन अगर आप सूजी और पानी की मात्रा सही रखेंगे तो बिल्कुल ही नहीं कोई परेशानी होगी। इसको धीमे आंच पे बना रही हूँ, टाइम लगेगा लेकिन बहुत अच्छा बनेगा। इतना शानदार नाश्ता शायद ही आपने खाया हो, ज़रूर बनाइएगा अगर चावल आपके पास बचा हुआ है तो। थोड़ा सा तेल मैंने ऊपर से और डाल दिया जिससे कि हमें पलटने में थोड़ी आसानी हो जाए। और तेल मतलब चम्मच भी नहीं है, बिल्कुल दो से तीन बूंद तेल आप डालेंगे ऊपर से, चाहे आप लोहे वाले तवे के ऊपर बनाएं या किसी और कढ़ाई में बनाएं, बिल्कुल तेल नहीं लगेगा। और दोनों तरफ से मैंने ढक ढक के पका लिया इसको। खूब अच्छे से जब पक जाए, बिल्कुल लगे कि ये अब हो चुका है, तो इसको निकाल लीजिए। और देख सकते हैं इसका कलर कितना प्यारा आया है, बहुत ही सुंदर सा कलर आया है गोल्डन। उस पर जो मैंने तिल डाले थे जो तेल के ऊपर, उसकी वजह से ये और भी खूबसूरत लग रहा है। तो चलिए एक तो बन गया, अब इसे हम निकाल लेते हैं। ये थोड़ी सी धीमी धीमी आंच पे मैं बना रही हूँ तो टाइम लग रहा है। अगर आप तेज़ आंच पे बनाएंगे तो ये जल जाएगा और बनेगा नहीं, तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ का।
इस फ्राइंग पैन के अंदर मैं फिर से हल्का सा घी डाल रही हूँ। पहले मैंने तेल डाला था और अब घी में बना के आपको दिखा रही हूँ। थोड़ा सा घी डाल के बनाएंगे तो बहुत अच्छा बनेगा। आपकी मर्ज़ी, आप तेल में भी बना सकते हैं। उसके ऊपर से फिर से मैंने तिल डाला और फिर वही मिक्सचर डाला। मिक्सचर थोड़ा मोटा ही डाला, मैं तीन चम्मच डाली यहाँ पे, थोड़ा बड़ा चम्मच है। और इसको अच्छे से फैला फैला के हमें रखना है। और देख सकते हैं जिस तरीके से मैं फैला रही हूँ, ज़्यादा उसको घुमा नहीं रही हूँ, हल्का हल्का इसको थपथपा के फैला दिया है जिससे कि टूटे नहीं। और फिर इसे ढक के पका लिया है। तो देख सकते हैं इसका कलर भी बहुत प्यारा है और इसको पलटने में भी कोई दिक्कत नहीं है। बस फटाफट बनाते चलिए, खाते चलिए। और मेरे चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो subscribe कर लीजिए। रेसिपी कैसी लगी कमेंट कीजिए। और वीडियो अगर बहुत अच्छा लगा हो तो प्लीज़ प्लीज़ कहीं पे भी अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिए। और बस बने रहिए, अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखते रहिए। यहाँ पर मैंने फिर तीसरा, मतलब दो तो बन गया, तीस, तीसरा बना रही हूँ। तो चलिए इसमें फिर से वही सेम चीज़ें की, जैसे कि घी डाला, फिर तिल डाला और ऊपर से ये बैटर डाल दिया। तो कुछ इसी तरीके से ये बनाते चलेंगे। ये थोड़ा मोटा मोटा ही बनेगा, पतला बनाएंगे तो टूट जाएगा। और इसको बनाने के लिए आपको थोड़ी से पेशेंस की ज़रूरत है, मतलब हल्के ही धीरे धीरे पकती है। अगर लगे कि अंदर से कच्चा है तो आप उसे थोड़ी देर और धीमी आंच पे छोड़ दीजिए तो बहुत अच्छे से पक के वो तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये तैयार हो चुका है। और ये ना तो डोसा है, ना उत्पम है, ना कुछ और है। ये बहुत ही अच्छी एक आ, मतलब breakfast recipe है, या शाम के समय भी आप खा सकते हैं, जैसे आपकी मर्ज़ी हो, जिस टाइम आपको खाना हो। तो इसको मैंने एक सैंडविच का आकार दिया है, देख सकते हैं आप। और बिल्कुल छोटे-छोटे टुकड़ों में काट दिया है जिससे बच्चे फटाफट लेंगे और खाएंगे। इसके साथ आप चाहे तो टमाटर का सॉस ले लें और फिर इसका एंजॉय करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक आप बने रहें मेरे चैनल पे, वीडियोज़ को देखते रहें।